ठीक हो गया। यहाँ पे जो चीज अभी हमने देखनी है, हमने देखनी है कि OPTICS क्या है, ठीक है, और how is it different from DBSCAN। मतलब OPTICS क्यों हमें जरूरी पड़ा DBSCAN से आगे, ठीक है। अगर आपने OPTICS को पढ़ा है या OPTICS के बारे में सुना है, then you should have know कि OPTICS जो है वो DBSCAN की एक एक्सटेंशन है, ठीक है। और इसकी जो अगर मैं आपको एब्रीवेशन बताऊं, यहाँ पे मैंने नहीं लिखी हुई, so I can do it like this, तो ये कुछ इस तरीके से है, ठीक है। मैंने नोटबुक में लिखा है, आपके पास ये सारा कुछ ऑलरेडी पहुंच गया हुआ है। Ordering points to identify the clustering structure, ठीक है। OPTICS, ये वो, वो वाले OPTICS नहीं है जो अक्सर औकात दुकानों पे लिखा होता है ऑप्टिकल सर्विसेज अवेलेबल हैं, वो जो ग्लासेस लगाते हैं। यूजुअली ये क्या है, ये ऑर्डर करता है पॉइंट्स को to identify the clustering structure, यानी कि एक ऑर्डर के अंदर ला के फिर उसके क्लस्टर बनाना, ठीक है। सो लेट्स सी कि इसमें और DBSCAN में क्या फर्क है। DBSCAN के पहले हम देखते हैं कि DBSCAN क्या था। ये क्या करता था, density by continuing the number of points in a fixed radius neighbourhood, ठीक है, उसको देखता था, और EPS, and deem that two points are connected only if they lie within each other's neighbourhood, ठीक है। मतलब दोनों एक क्लस्टर में तब हैं अगर वो एक दूसरे के नेबरहुड में आते हैं, ठीक है, वो जो डिस्टेंस हमने बताया था। अब यहां पे क्या है, works like an extension of DBSCAN but does not assign cluster membership but stores the order in which points are processed, ठीक है। तो इसमें क्या है, जिस ऑर्डर के अंदर पॉइंट्स प्रोसेस होंगे उनको एक सीक्वेंस में ले आएगा। सो इसको फर्दर हम क्लैरिफाई करते हैं। यहाँ पे two parameter such as EPS and minimum points जब हम डिसाइड करते थे, वो आपको पता है कि ईपीएस क्या है, मिनिमम पॉइंट्स क्या है। यहाँ पे क्या होता है, generates an enhanced order of the data collection structure, ठीक है। उसका एक ऑर्डर बन जाता है कि पहले ये वाला डिस्कस हुआ, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, so on and so forth. And this can extract clusters of varying density and shapes. क्या होता है कि जब आप एक सीक्वेंस के अंदर सारे के सारे क्लस्टर्स को चेक करना स्टार्ट कर देते हैं तो उसकी वेरिंग डेंसिटी एंड शेप की बेस पे आप चेक कर सकते हैं कि OPTICS में क्या चीज चल रही है। सिंपली OPTICS के अंदर एक ऑर्डर बन जाता है पॉइंट्स का, जिसकी बेस पे क्लस्टर डिजाइन होते हैं। ये बात याद रखें, ठीक है। जो लोग अभी अ, अलग से सर्च कर रहे हैं, आपकी ग्लासेस में सब नजर आ रहा होता है।
मैं अभी नहीं कैमरे ऑन करवाता, जिन्होंने नहीं किए हुए वो तो चले गए हैं कहीं। कुछ ऐसा वैसा ना निकाल लेना, नजरें तेज हैं यहाँ पे। और एच डी मैंने किया होता है जूम को, just giving you an idea, ठीक है। अच्छा, इन दोनों में ही हमारे पास नंबर ऑफ क्लस्टर्स नहीं चाहिए होते एडवांस में, ठीक है। तो मैं बेसिकली ना अपना पॉइंटर ऑन कर लेता हूँ कि नंबर ऑफ क्लस्टर्स दोनों में नहीं चाहिए होते एडवांस में, ये खुद ब खुद बनाते रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ज्यादा मेमोरी DBSCAN की निस्बत रिक्वायर होती है। क्यों रिक्वायर होती है? As it maintains a priority queue, this is called minimum heap, ठीक है, to determine the next data point. Heap क्या होता है और कैसे बनता है? अंग्रेजी में हीप किसको बोलते हैं? Any idea? H E A P, heap. Pile up जब कोई चीज की जाती है ना, वो एक ढेर सा बन जाता है, ठीक है। अब क्योंकि हमने ऑर्डर में रखा है तो ऐसे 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 ऊपर आते जाएंगे। हमने एक मिनिमम हीप डिफाइन कर देना कि जब इससे आए तो फिर अगला चले, ठीक है। तो यहाँ पे मिनिमम हीप बन रहा है आपका। आपने बताना है to determine the next data point which is closest to the point currently being processed in the term of reachability index और reachability distance, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि आपने सीक्वेंस बना ली, ऑर्डर बना लिया, उनको पॉइंट्स को पाइल अप करते गए, मिनिमम हीप की वैल्यू दे दी कि इससे ज्यादा ना हो वरना डे ही जाएगा, ठीक है। सो उस पॉइंट से आगे आपने रुक जाना है। अब आगे देखते हैं। This requires more computation power because the nearest neighbor queries are more complicated than radius queries in DBSCAN, ठीक है। अब हमारे पास क्या होता है कि हमने नियरेस्ट नेबर क्यूरीज इस पे चलानी होती है जिसकी बेस पे हम हीप बनाते हैं, अदर देन that के DBSCAN के अंदर जो रेडियस बेस चलती थी, यानी कि इसके अंदर जितने आगे आ गए अगला चलो, दिस वाज ईजियर। लेकिन एक फाइंड किया फिर दूसरा आ गया उसको पकड़ा, तीसरा आ गया उसको पकड़ा, हीप बनता गया, ठीक है। This is how it works. तो इसमें जारी बात है ज्यादा पॉइंट लगेंगे, ज्यादा कंप्यूटेशन पावर लगेगी। In summary, DBSCAN is good choice for data sets with arbitrary shaped clusters and handles noise and outliers as well. मुझे सिर्फ एक बात बताएं, आपको ये कॉन्सेप्ट पता है कि आर्बिट्रेरी क्या होती है? इंजीनियरिंग वालों को बहुत पता है, अगर आपको नहीं पता तो मुझे बता दें ताकि हम इसको क्लियर करके आगे चलें।
आर्बिट्रेरी क्या होती है उर्दू में या किसी भी चीज में आप बता सकें? एक होती है सर्कुलर, एक होती है आर्बिट्रेरी, मतलब कोई भी आर्बिट्रेरी रैंडम, कोई भी किसी भी किस्म की, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। इसका एक और मतलब लिया जाता है जो अभी आजम भाई ने भी भेजा है, जिसको हम आरजी बोलते हैं, ठीक है। इसको बेसिकली बोला जाता है जैसा डेटा का दिल किया वैसी शेप। तो arbitrary shaped clusters and handles noise as and outliers as well. इसका मतलब है DBSCAN के अंदर जिस किस्म की मर्जी शेप आ जाए, इस किस्म का भी क्लस्टर आ गया तो DBSCAN ने पकड़ लेना है, इस किस्म का भी आ गया तो DBSCAN ने पकड़ लेना है, क्योंकि ये नेबर्स की बेस पे काम करता है। वो हाथी बनेगा, चेर बनेगा, शेर बनेगा, चीता बनेगा, बिल्ली बनेगी, वो कोई भी आ गया वो इसने पकड़ लेना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। ऑन दी अदर हैंड, अच्छा इसने आउटलायर्स और Noise को भी अच्छे तरीके से देख लेना, but OPTICS is more flexible in selecting the number of clusters and can ex-, extract clusters of varying densities and shapes. Varying densities and shape के बारे में ये भी क्लस्टर देख सकता है, लेकिन इसकी कंप्यूटेशन ज्यादा है। However, it requires more memory and computation power than DBSCAN. मतलब ये कि ये DBSCAN ही है लेकिन उसकी एक्सटेंशन है और हर एक डेटा पॉइंट्स को लेके चलता है और उनका ढेर बनाता जाता है, ठीक है। एट दी एंड आपके पास एक क्लस्टर फॉर्म के अंदर ऑप्टिकल, सॉरी, OPTICS के बेस के ऊपर क्लस्टर्स बन जाते हैं। सिंपली जो आपके समझने वाली बात है, तीन पॉइंट मुद्दा, आपको इन दोनों पॉइंट्स में से, मतलब इन दोनों चीजों में से क्या फील होता है कि कौन सी चीज ज्यादा बेस्ट है और किसके लिए। ये मैं यहाँ पे काम क्यों नहीं कर रहा, just give me one second. DBSCAN और OPTICS में तीन बड़े आपको कौन से मेजर चीजें पता चल रही हैं?
ये एक क्वेश्चन से ना पता चल जाता है कि कौन लोग सोए हुए हैं, कौन लोग जाग रहे हैं। इस वजह से मैं ऐसे क्वेश्चन पूछता हूँ। एक बहुत ही जबरदस्त पॉइंट है, can extract cluster of varying densities. अगर एक क्लस्टर के अंदर डेंसिटी डिफर कर रही है तो वो भी ये फाइंड आउट कर सकता है। समझ लगी? दूसरे में क्या है कि एक डेंसिटी एक किस्म की होगी, मतलब क्लस्टर की, तो वो ही आगे आता है। जहां पे वो एक जैसी ना हो तो क्या होता है, एक रेडियस के अंदर आपका क्लस्टर चेंज कर जाता है। अब इसके अंदर इसको विजुअलाइज करने के लिए हमें रीचेबिलिटी प्लॉट बनाना पड़ता है, उसके थ्रू हम इसको विजुअलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे हमारी एक छोटी सी एक्सरसाइज आएगी विच इज रिलेटेड टू, मुझे पता है कि आपने इस पे काम नहीं किया हुआ, तो एक्सरसाइज ये है कि अभी आपने पांच ऐसे पॉइंट लिखने हैं जो आपको समझ आए कि ये है जी density based cluster DBSCAN और ये है आपका OPTICS. पांच पांच पॉइंट दोनों को लिखने हैं जो आपको समझ आएंगे, ठीक है। फिर हम यहाँ पे इस पे डिस्कशन करेंगे। जिसको नींद आई है वो सोच सकते हैं, नो इशू।